अस्सलाम वालेकुम welcome to Gul Knowledge Hub. हम करने जा रहे हैं 10th class की series newspaper and television and newspaper unit number six और उसकी हम ट्रांसलेशन कर चुके हैं। आज हम करने जा रहे हैं उसकी ग्रामर, क्योंकि students word sentences, word synonyms और question answers can be can be learn from many text book, लेकिन ग्रामर के कॉन्सेप्ट जब तक क्लियर नहीं होंगे आप लोगों की रोट लर्निंग होगी, और हम लोगों ने रोट लर्निंग नहीं करनी बल्कि हम लोगों ने कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। तो let's study television and newspaper grammar exercise, page number 73, open page number 73, grammar exercise. और ग्रामर एक्सरसाइज में स्टूडेंट सबसे पहला कॉन्सेप्ट जो है वो कौन सा है? मॉडल वर्ब्स का। कौन सा है स्टूडेंट्स? मॉडल वर्ब्स का। Modal verbs, what are modal verbs? Modal verbs कौन से होते हैं स्टूडेंट्स? मॉडल वर्ब्स कौन से होते हैं और ऑक्सिलरी वर्ब्स कौन से होते हैं? स्टूडेंट्स सबसे पहले आप लोगों को जानना ज़रूरी है कि मॉडल वर्ब्स की पहचान क्या है। मॉडल वर्ब्स के साथ सबसे पहले स्टूडेंट फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है। कौन सी फॉर्म यूज़ होती है? फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है। हमेशा फर्स्ट फॉर्म यूज़ होगी, ना उसके साथ एस ई एस का इजाफा होगा, ना उसके साथ I N G वाली फॉर्म अटैच होगी, ना उसके साथ ई डी वाली फॉर्म अटैच होगी। मॉडल वर्ब्स की सबसे बड़ी पहचान ये है कि इसके साथ हमेशा कौन सी फॉर्म यूज़ होती है? फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है। एस नहीं यूज़ होता है, ई डी, ई डी वाली फॉर्म यूज़ नहीं होती, थर्ड फॉर्म यानी कि, और I N G वाली फॉर्म यानी कि फोर्थ फॉर्म भी इसके साथ यूज़ नहीं होती। और ये हमेशा जो होते हैं वो इनकम्प्लीट रहते हैं जब तक कि इनके साथ कोई इनके साथ फर्स्ट फॉर्म ना लगा दी जाए। ये इनकम्प्लीट रहते हैं और हमेशा इनका मकसद क्या होता है, या तो हम परमिशन, किसी की इजाज़त लेते हैं, can, may I, may I help you, may I come in, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। हमेशा परमिशन के लिए, इजाज़त के लिए यूज़ होते हैं। हमेशा किसके लिए यूज़ होते हैं स्टूडेंट? परमिशन के लिए, इजाज़त के लिए यूज़ होते हैं। जैसे मे हो गया, और माजी में आए तो might, can, could, possibility, it can rain tomorrow, it may rain tomorrow, इम्कान को ज़ाहिर करते हैं हमेशा कि हो सकता है ऐसा हो जाए। और दूसरी डेयर को, I can, I can do this, मैं ये कर सकता हूँ, I can study, I can win this competition, मैं इस कंपटीशन को विन कर सकता हूँ, I can win this board exam, मैं इस बोर्ड एग्ज़ाम को विन कर सकता हूँ, कर सकता हूँ। पॉसिबिलिटी में मे का यूज़ आएगा, मे माइट का यूज़ आएगा। जब डेयर की बात आएगी, जुर्रत की बात आएगी तो कैन और कुड का यूज़ आ जाएगा स्टूडेंट्स। और पॉसिबिलिटी में भी मे का यूज़ आता है और बाज़ शुड का यूज़ होता है, बाज़ में शुड का यूज़ होता है। तो ये मॉडल वर्ब्स होते हैं और मॉडल वर्ब्स को हम डिफेक्टिव वर्ब्स भी कहते हैं। मॉडल वर्ब्स को हम कौन से वर्ब्स भी कहते हैं? डिफेक्टिव। स्टूडेंट डिफेक्टिव वर्ब्स इनको क्यों कहा जाता है? इनको डिफेक्टिव वर्ब्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि हमेशा ये अपने बाद चाहते हैं कि फर्स्ट फॉर्म आए जो इनके मीनिंग को क्लियर करे। जैसे स्टूडेंट्स अब है can, could, should, Would, should, would, may, might, shall, will. तो ये स्टूडेंट जो होते हैं these are called modal verbs. इनको मॉडल वर्ब्स कहा जाता है। और इनको मॉडल वर्ब्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनके साथ कोई फॉर्म, सिर्फ फर्स्ट फॉर्म अटैच होगी, एस एस ई एस का इजाफा नहीं होगा। ईडी यानी थर्ड फॉर्म अटैच नहीं होगी, आईएनजी वाली फॉर्म यानी फोर्थ फॉर्म अटैच नहीं होगी। और डिफेक्टिव वर्ब्स क्योंकि इनके बाद कुछ जो होता है वो फर्स्ट फॉर्म की ज़रूरत होती है और ये हमेशा पॉसिबिलिटी को शो करते हैं। It may rain tomorrow, it may rain, it I may come tomorrow, मैं हमेशा हो सकता है कल आ जाऊँ। पॉसिबिलिटी को, डेयर को, I can win, मैं जीत सकता हूँ, डेयर को शो करता है और उसके परमिशन को शो करता है। मे आई कम इन सर, क्या मैं क्लास में आ सकता हूँ, परमिशन को शो करता है। तो these are called modal verbs. और मॉडल वर्ब्स का कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद हम एक एक्सरसाइज देखते हैं। एक्सरसाइज पे 73 पेज पे आए students. Put appropriate modal verbs into the gaps. और जो फिलिंग द ब्लैंक्स हैं, गैप्स हैं, उनमें हमने अप्रोप्रिएट मुनासिब मॉडल वर्ब लगाना है कि इसमें शुड आएगा, वुड आएगा, मे आएगा कि माइट आएगा, कैन आएगा कि कुड आएगा। तो हम, हम देखते हैं we dash to borrow umbrellas, umbrellas, umbrellas को बोरो, जब भी बोरो जो होता है उधार लेना, स्टूडेंट्स कभी भी उधार नहीं लेना चाहिए। So we do not get that, हमें उधार नहीं लेना चाहिए, यानी उधार जो है बोरो जो है वो कभी भी नहीं होना चाहिए। बोरो करना, जब भी स्टूडेंट बोरो का वर्ड आ जाए तो वहाँ पे आता है must not, we must not have to, we must not have to, हमें नहीं चाहिए टू बोरो अम्ब्रेलाज के हम अम्ब्रेलाज को बारो करें। उधार वैसे भी we must not take, we must not have to borrow, हमें नहीं बोरो करना चाहिए। और जब बोरो का वर्ड आ जाए तो वो वहाँ पे आता है स्टूडेंट मस्ट नॉट हैव, हमें नहीं चाहिए बोरो अम्ब्रेलाज। और सेकंड जो है student, I was so far from the stage, मैं स्टेज से इतना दूर था कि मैं दीवार को ना देख सका, देख सका। कैन की second form could, that I could not see the wall, मैं स्टेज से इतना दूर था कि मैं दीवार को ना देख सका। I could not see the wall. He sees very badly, he sees वो बड़ा बुरी तरह से देखता है, उसे बड़ी बुरी मतलब उसको अच्छा नज़र नहीं आता। अब उसको क्या चाहिए, ही शुड वियर, उसको सही नज़र नहीं आता तो उसको क्या चाहिए, ही शुड वियर ग्लासेस। अगर आप मतलब किसी का टेस्ट अच्छा ना हो तो मैं कहूँगी यू शुड प्रैक्टिस, तो ही सीज वेरी बैडली, उसको अच्छे से नज़र नहीं आता। ही शुड वियर, तो शुड उसे चाहिए, उसे चाहिए। और मस्ट नॉट होता है कि हरगिज़ नहीं। You dash drive fast, there is a speed limit there. अगर ये हरगिज़ के मीनिंग में आता है, स्पीड लिमिट है, स्पीड लिमिट है तो you must not drive fast, तुम्हें ड्राइव फास्ट नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कहाँ पे है, वहाँ पे स्पीड लिमिट है कि 45 है, ये जितनी भी है उससे क्रॉस नहीं करनी, तो मस्ट हरगिज़ तुम्हें जो है वो ड्राइव फास्ट नहीं करनी चाहिए बोरो में, और मस्ट नॉट ड्राइव। अब ये क्या है, वी ड्राइव फास्ट, हम ड्राइव फास्ट करते हैं, we have plenty of time.
We should not, इसमें कोई मसलन हरगिज़ का लफ्ज़ नहीं है, उसने सजेशन दी है we should not drive fast, we have plenty of time, हम, हमारे पास बहुत वक्त है, हमें क्यों चाहिए कि हम लोग जो हैं वो इसको ड्राइव फास्ट करें। तो स्टूडेंट मस्ट नॉट का यूज़ हमेशा होता है हरगिज़ नहीं, मस्ट नॉट हरगिज़ नहीं, या तो बिल्कुल चाहिए या हरगिज़ नहीं। और शुड का मीनिंग आता है उसको चाहिए, शुड का मीनिंग आता है उसको चाहिए, और कुड का मीनिंग होता है कर सका। I could not jump that wall, I could not run, I could not run fast, I could not read that newspaper, मैं ना पढ़ सका, मैं इतनी दूर था स्टेज से that I could not see the wall. तो ये है मॉडल वर्ब्स आपके। सेकंड जो आता है वो एक्टिव पैसिव आ जाता है। Active passive students put in the correct form of the verb to complete the following sentences in passive voice. अब प्रेजेंट इंडेफिनेट के पैसिव वॉइस बनाने हैं और प्रेजेंट कंटिन्यूस के पैसिव वॉइस बनाने हैं। स्टूडेंट्स पैसिव वॉइस बनाने, बनाते वक्त सबसे अहम पैसिव वॉइस की सब जो है वो फुल वीडियो जो है वो बन चुकी है, आप उसको देख सकते हैं, अ, from my YouTube channel Gul Knowledge Hub। लेकिन उसको थोड़ा सा आप लोगों को आसान करने के लिए ताकि आपको एक्सरसाइज समझ आ जाए, तो सबसे पहले स्टूडेंट्स ऑब्जेक्ट आता है। पैसिव वॉइस बनाते वक्त ऑब्जेक्ट फर्स्ट में, सब्जेक्ट एंड में, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब के बाद थर्ड फॉर्म, और उसके बाद अगर सब्जेक्ट है तो बाय लगा के सब्जेक्ट लगा दें स्टूडेंट्स, बाय लगा के सब्जेक्ट लगा दें। और प्रेजेंट इंडेफिनेट के जो हेल्पिंग वर्ब होते हैं वो इज आर एम के बाद third form, is are am के बाद थर्ड फॉर्म। और अगर हम कंटिन्यूस की बात करते हैं तो इज बीइंग, आर बीइंग और एम बीइंग के साथ थर्ड फॉर्म। इज जो है वो ही she it के साथ आता है, एम जो है वो हमेशा आई के साथ आएगा, और आर जो है वो वी, दे, यू या प्लूरल के साथ आता है। तो हम एक्सरसाइज करने जा रहे हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस की और प्रेजेंट इंडेफिनेट की। A letter present continuous, present continuous यानी कि हमने is being, are being, am being के साथ थर्ड फॉर्म लगानी है। हमने इज बीइंग, एम बीइंग और आर बीइंग के साथ थर्ड फॉर्म लगानी है। अ लेटर, लेटर जो है वो सिंगुलर है इसलिए आएगा a letter is being written, write की थर्ड फॉर्म रिटन, हमेशा थर्ड फॉर्म आनी है, पैसिव वॉइस में हमेशा थर्ड फॉर्म आनी है। और present continuous is being, is being क्यों? क्योंकि लेटर जो है वो हमारा सिंगुलर है। द वर्ड्स, अब प्रेजेंट इंडेफिनेट आ गया, प्रेजेंट इंडेफिनेट आ गया है, तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में इज आर एम के साथ थर्ड फॉर्म आनी है, इज आर एम के साथ थर्ड फॉर्म आनी है। तो चूंकि ये वर्ड्स हैं, प्लूरल है तो आर आएगा। द वर्ड्स आर एक्सप्लेन से हो जाएगा explained, the words are explained by the teacher today. आज टीचर ने बड़े अच्छे से वर्ड्स को एक्सप्लेन किया। दिस, अब नेक्स्ट जो है वो this road present indefinite is, is are am के साथ थर्ड फॉर्म, और रोड जो के है सिंगुलर तो इज के साथ थर्ड फॉर्म आ जाएगी। This road has, this road is already, क्योंकि इज के बाद जो है वो हम लोग क्या लगाते हैं, adverb already. This road Is already close की थर्ड फॉर्म क्या आ जाएगी? Close. This road is already close because of snow. Snow की वजह से ये बंद हो चुका है पहले ही। Present continuous, is being, are being, am being. The dishes plural है तो आर बीइंग के साथ थर्ड फॉर्म, आर बीइंग के साथ third form. The dishes are being wash से हो जाएगा वॉश्ड बाय द मदर। माँ क्या कर रही है? बर्तन धो रही है। I present indefinite is are am के साथ थर्ड फॉर्म, क्योंकि आई जो है वो आई के साथ एम आता है, एम के साथ थर्ड फॉर्म आएगी, तो ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनेट पैसिव बन जाएगा। आई एम नॉट कॉल्ड, क्योंकि नेगेटिव है तो एम के बाद हेल्पिंग वर्ब के बाद जो है वो नॉट लगा देना, हेल्पिंग वर्ब के बाद not. I am not called by the principal, मुझे प्रिंसिपल ने नहीं बुलाया। Very important concept we are going to do. अब हम बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट करने जा रहे हैं और वो कॉन्सेप्ट कौन सा है? First conditional sentences. कॉन्सेप्ट कौन सा है? First conditional sentences. स्टूडेंट्स याद रखिएगा, फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंसेस ऐसा कंडीशनल सेंटेंस होता है जिसमें हमें किसी चीज़ के किसी चीज़ के वाक़या होने का पता चलेगा मुस्तकबिल में। मसलन if you don't work hard, अगर आप मेहनत नहीं करते यू विल फेल। मसलन आज अगर कोई काम करोगे, प्रेजेंट में कोई काम करोगे तो उसका नतीजा फ्यूचर में निकलेगा। If the if the farmer does not does not sow the seed today, अगर फार्मर आज सीड सो नहीं करता, he will not harvest the crop tomorrow, वो क्रॉप को टुमारो नहीं कर सकेगा। यानी कि पहले में इफ़ वाले सेंटेंस में, इस सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं, याद रखिएगा। इस सेंटेंस के कितने पार्ट्स होते हैं स्टूडेंट्स? टू पार्ट्स होते हैं। कितने पार्ट्स होते हैं? टू पार्ट्स होते हैं। टू पार्ट्स होते हैं सेंटेंस के। इफ़ वाले पार्ट में हमेशा कंडीशन होती है, शर्त होती है। इफ़ वाले पार्ट में स्टूडेंट कंडीशन शर्त होती है और दूसरे वाले पार्ट में उसका रिजल्ट होता है। दूसरे वाले पार्ट में स्टूडेंट्स उसका रिजल्ट आता है। याद रखिएगा, फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंसेस ऐसे कंडीशनल सेंटेंस होते हैं जिसमें सेंटेंस के कितने पार्ट्स होते हैं? टू पार्ट्स होते हैं। एक इफ़ वाला पार्ट होता है, एक कोमे के बाद। एक इफ़ वाला पार्ट होता है और दूसरा कोमे के बाद। जो इफ़ वाला पार्ट होता है तो में शर्त होती है और शर्त प्रेजेंट इंडेफिनेट में होती है और जिसका रिजल्ट निकलता है फ्यूचर इंडेफिनेट में। इफ़ के साथ हमने फर्स्ट फॉर्म लगानी है, इफ़ वाले सेंटेंस में हमने फर्स्ट फॉर्म लगानी है। कोमे वाले, कोमे के बाद वाले हिस्से में हमने विल और शैल के साथ फर्स्ट फॉर्म लगानी है, जिसको फ्यूचर इंडेफिनेट कहते हैं। और इसमें हमेशा यही होता है कि आज जो करते हैं उसका रिजल्ट फ्यूचर में मिलना है। If we work hard we will succeed, हम कामयाब हो जाएंगे। कब? फ्यूचर में।
इफ़ वाले पार्ट में फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, कॉमा के बाद वाले पार्ट में हम लोग क्या लगाते हैं स्टूडेंट्स, फ्यूचर इंडेफिनेट विल या शैल के साथ फर्स्ट फॉर्म। तो आइए सॉल्व करते हैं इसको। और इफ़ वाला सेंटेंस जो होता है उसमें कंडीशन बताई जाती है, शर्त बताई जाती है और दूसरे हिस्से में उसका रिजल्ट निकलता है। और रिजल्ट कब निकलता है? फ्यूचर, फ्यूचर में निकलता है। आज काम होगा, आज कंडीशन होगी और उसका रिजल्ट निकलेगा फ्यूचर में। और आज के लिए प्रेजेंट डेफिनेट यूज़ होता है, फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है जी। अब हम देखते हैं, put the correct form of the verb to make first conditional sentences. First conditional sentences की ये हम शर्त बयान कर रहे हैं। If you dash back late, if you first if वाले पार्ट में स्टूडेंट फर्स्ट फॉर्म यूज होनी है, यानी गेट है तो गेट ही आ जाएगा। इफ यू गेट, अगर आप, क्योंकि यू के साथ एस नहीं आता, if you get back late, अगर तुम लेट आते हो, आई शैल बी एंग्री, तो I shall be angry, shall और विल के साथ फर्स्ट फॉर्म और be as a first form use हुई है। आई शैल बी एंग्री, तो मैं नाराज़ हो जाऊंगा। अगर तुम लेट आते हो यानी कि आज, तो फिर क्या होगा? आई शैल बी लेट। ये कंडीशन है, ये शर्त है। इफ़ यू गेट लेट, अगर तुम लेट आते हो, आई शैल बी एंग्री। तो फर्स्ट पार्ट में इफ़ वाले पार्ट में प्रेजेंट इंडेफिनेट यूज़ होता है, फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है। दूसरे पार्ट में फ्यूचर इंडेफिनेट यूज़ होता है, यानी कि विल और शैल के साथ फर्स्ट फॉर्म यूज़ होगी। और इफ़ वाला पार्ट जो होता है वो कंडीशन होती है, शर्त होती है, और जो कोमा के बाद वाला पार्ट होता है उसमें उसका रिजल्ट अनाउंस होता है। जैसे आज हम पेपर करते हैं तो कल हमारा रिजल्ट होगा। If we, if we, we जो प्लूरल वेट का वेट आ जाएगा, इफ़ वी वेट हेयर, अगर हम यहाँ इंतज़ार करते हैं, we shall be late, be as a first form ही आ जाएगा। वी, वी के साथ आता है shall, we shall be late, हम लेट हो जाएंगे। अगर हम यहाँ इंतज़ार करते हैं, इफ़ के बाद फर्स्ट फॉर्म वेट का वेट ही आना है, वी शैल बी लेट, तो हम लेट हो जाएंगे। थ्री वाला sentence, if we go, go का गो आ जाएगा क्योंकि फर्स्ट जो वी है जो वो प्लूरल है, एस ई एस का इजाफा नहीं होना। If we go on holiday this summer, अगर हम इस समर में जाते हैं, वी शैल गो टू ज़ियारत, तो जो ब्रैकेट में है वो गो फर्स्ट फॉर्म है तो शैल लगाना है और फर्स्ट फॉर्म लगाना है। वी शैल गो टू ज़ियारत, अगर हम जाते हैं तो हम कहाँ जाएंगे? ज़ियारत। If the weather, if the weather does not improve, if the weather, weather जो है नॉट, ये नेगेटिव बनाना है, प्रेजेंट डेफिनेट नेगेटिव बनाना है तो डू नॉट और डज नॉट लगाते हैं। वेदर चूंकि सिंगुलर है तो डज नॉट आएगा। If the weather does not improve, अगर वेदर सही नहीं होता, we shall not have a picnic. Have जो है वो singular as a first form use हुआ है, we shall not have a picnic. अगर मौसम अच्छा नहीं होता, if the weather does not, if the weather does not improve, अगर वेदर सही नहीं होता, डू नॉट और does not, present indefinite use हो रहा है स्टूडेंट, प्रेजेंट इंडेफिनेट यूज हो रहा है, फर्स्ट फॉर्म यूज हो रही है, और नेगेटिव बनाने के लिए डू नॉट और डज नॉट का यूज है। अगर प्लूरल है तो डू नॉट, अगर प्रेजेंट है, सिंगुलर है तो डज नॉट। वेदर चूंकि सिंगुलर है तो इसलिए डज नॉट के साथ first form.
Number five, they dash go to the party, they go to the party, simple आ जाना है, they go to the party, क्योंकि इसमें नेगेटिव भी नहीं है। They go to the party, अगर वो पार्टी में जाते हैं। अच्छा जी, if they be invited, if they be, अच्छा स्टूडेंट क्योंकि इफ़ वाला पार्ट बाद में आया तो इफ़ वाले पार्ट में ही हमने प्रेजेंट डेफिनेट लगाना है। If they be invited they shall go to the party, तो फिर बी वाले हमेशा इफ़ वाले पार्ट में फर्स्ट फॉर्म आनी है, ये याद रखिएगा। बी वाले पार्ट में, इफ़ वाले पार्ट में प्रेजेंट इंडेफिनेट यूज़ होना है। इफ़ वाला पार्ट चाहे बाद में आता है, वहाँ पे फर्स्ट फॉर्म आनी है, वहाँ पे प्रेजेंट डेफिनेट आना है, वहाँ पे डू और डज का यूज़ होना है अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस, और दूसरे हिस्से में शैल और विल के साथ फर्स्ट फॉर्म आनी है। तो स्टूडेंट्स आज हमने किया मॉडल वर्ब्स। मॉडल वर्ब्स ऐसे वर्ब्स होते हैं जिनको डिफेक्टिव वर्ब्स भी कहा जाता है, डिफेक्टिव वर्ब्स भी कहा जाता है। ये हमेशा पॉसिबिलिटी को शो करते हैं, जुर्रत को शो करते हैं, काम करने को सलाहियत को शो करते हैं। May, might, can, could, should, would, shall, will, और इनके साथ हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है, एस ई आई एस का इजाफा नहीं होता, I N G वाली फॉर्म नहीं यूज़ होती और थर्ड फॉर्म भी यूज़ नहीं होती। सेकंड हमने किया प्रेजेंट डेफिनेट और पास्ट और प्रेजेंट कंटिन्यूस पैसिव वॉइस। इसमें हमने देखा कि इज आर एम के साथ थर्ड फॉर्म आनी है या was is being am being और आर बीइंग के साथ थर्ड फॉर्म आनी है। उसके बाद हमने देखा first conditional sentences. First conditional sentences जिसका ऐसे सेंटेंस है जिसमें आज हम काम करते हैं तो उसका फ्यूचर में रिजल्ट लाजमी अनाउंस होता है। इफ़ वाले पार्ट में प्रेजेंट इंडेफिनेट यूज़ होता है, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनेट फर्स्ट फॉर्म या डू या डज नॉट के साथ, डू या डज नॉट के साथ फर्स्ट फॉर्म यूज़ होता है। अगर प्लूरल है तो डू नॉट फर्स्ट फॉर्म, अगर सिंगुलर है तो डज नॉट फर्स्ट फॉर्म, और दूसरे वाले पार्ट में हमेशा शैल और विल के साथ फर्स्ट फॉर्म यूज़ होगी। दूसरे वाले पार्ट में अगर दूसरे वाला पार्ट पहले आ गया तो उसमें शैल और विल के साथ फर्स्ट फॉर्म होगी, लेकिन इफ़ वाले पार्ट में जो है वो प्रेजेंट डेफिनेट यूज़ होगा। तो स्टूडेंट्स ये वीडियोस जो है वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा आप लोगों के ग्रामर कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे होंगे और इससे जब आप लोगों के ग्रामर के जो पेपर आएगा उसको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट होगा। तो स्टूडेंट्स इनको बहुत अच्छे से वॉच कीजिए और आपने मुझे बताना ये है, आपने मुझे बताना ये है कि what is the difference between present indefinite passive voice and past indefinite passive voice. वो कौन सा स्लाइट सा डिफरेंस है, वो कौन सा स्लाइट सा डिफरेंस है जिसकी वजह से प्रेजेंट इंडेफिनेट जो है वो पैसिव वॉइस जो है वो प्रेजेंट कंटिन्यूस पैसिव वॉइस बन जाता है, present indefinite passive voice present continuous passive voice बन जाता है। If you like the video kindly share and subscribe it. Thank you so much, have a nice day.